असल को कैसे बताऊंगी उसे पता चला तो बहुत उदास होगी एमेल इतनी जल्दी नया घार पता नहीं कहां से ढूनोंगी दियान कहां है मैंने तुम्हें कितनी हवाज़े दी मैं कुछ सोच रही थी क्यों क्या हुआ तुम्हें क्या हुआ है मुझे बताओ पूछो मत, मकान मलिक, वो हमारा वाला घर बेच रहा है, मुझे कहा जल्द से जल्द घर छोड़ दो, इतनी जल्दी घर कैसे ढूंडू मैं तुम ही बताओ तुम इतनी पुरानी किराइदार हो, वो अचानक कैसे बोल सकता है, तुम अकेली घर कैसे ढूंडोगी लोगों में इंसानियत ही नहीं बची, तुम अपना दिल छोटा मत करो, अरे हाँ, मेरी पडोसवली सेमा का तलाक हो रहा है, और वो घर छोड़ कर भी जाने वाली है तलाक हो रहा है? अच्छा ये है, हो रहा है तुम ऐसे क्यों कह रही हो? मिया बीवी हर शाम एक दूसरे पर चिलाते हैं, लड़ते हैं, मैं तो बस इसी ले ही कह रही हूँ फिर तुम उन्हें तलाक ले ही लेना चाहिए तुम वहाँ शिफ्ट हो जाओ न? हाँ, रुको, फोन करके बता दू कि मैं काम पर लेट हो जाओंगी मुझे नहीं जॉब मिल गई, पहले दिन लेट हो जाओंगी तो अच्छा नहीं लगेगा इसलिए उन्हें बता देती हूँ जॉब मेरी तो बहुत खुश थी और आज फिर निराश हो गई फिर भी चलो, कम से कम जॉब तो है मेरे पास बहुत बहुत मुबारक हो हलो, शुक्रान, यहाँ न, थोड़ी सी प्रॉब्लेम हो गई है जिस घर में मैं रहती हूँ न, उसका मकान मालिक अपना घर बेच रहा है तो मैं अपनी नेवर के साथ घर देखने जा रही हूँ योरगो, योरगो, जल्दी से यूसुप के बुलावा और इनसे बात करवावा कराई धन कप्तान जाने कई से हमरे बोट मा घुज गए यार अब ये लोग कौन है उद्दूनों हुआ जो बैठे हैं का बात करत बड़े तू जाके बात कर रहा है बता नहीं क्या बात कर रहा है ओ गौड प्लीज हमें बचा लो, बहुत डर लग रहा है शान्त हो जाओ, मुसीबत और बढ़ाओ मत मैं सब कुछ हैंडल गर लूँगा इस बोड पर क्यों आये हो क्या बात है, कोई तो हमारी बात समझ सकता है मुझे बता, मैंने समझा दूँगा मैं और मेरी गर्फरेंट बोड पर थे और फ्यूल खतम हो गया हमें जब ये बोड दखी, तो हम हेल्प के लिए इस पर आ गए हम कुछ भी चुराने नहीं आये थे हाँ, हम कोई चोर वो नहीं है हम कैप्टन से माफी भी मांग लेंगे प्लीज हमें जाने दीजी न बात हो गई है समझाना थोड़ा मुश्किल था, पर वो मान गया थांक यू सर मैंने कहा था, हम चोर नहीं है अब यकीन आया, खामा का हमें बांद दिया एक काम करो ना, कुछ दिन के लिए यहीं रुख जाओ सब को बैट के यहां हिंदी से खा देना कितना बोलती हो यार, चुपो जाओ ना इनका दुमाग खराब हो तो फिर से बांद देंगे हमें ठीक है, नहीं बोलूँगी कोई है जो तुम्हें पिक कर सकता है पैलेस बोर्ट से तो उतर जाएं ठीक है, दियान से जाओ ठीक्स अलॉट, हाँ ठीक्यू धियान से जाना, इस जगह के लोग इतने अच्छे नहीं है, समझे ठीक है मैं तुम्हारी गर्फरेंड हूँ क्या तुमने उन लोगों को जूट क्यों बोला और क्या बोलता, ये बोलता कि तुमने किसी के सर पे बोटल फोड़ दी और उनसे बचने के लिए हम इस बोर्ट पर आ गए थे ठीक है, ठीक है हाँ, मैंने सिर्फ उस पर बोटल फोड़ी थी बार-बार क्यों बताते रहते हो तुम ओ, I'm sorry, ये तो तुम्हारा डेली का रूटीन होगा तुम तो ऐसे बोरी जैसे बहुत नॉर्मल बात ही है हाँ, ठीक है, अब कहां जाए पहले एक बैंक डूण कर पैसे निकालते हैं, फिर वोलकन को कॉल करेंगे और ये जो कपड़े हमारे गील होगा है, तो उसे भी चेंज कर लेंगे